Hello and welcome friends, Microsoft Excel सिखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वाधत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की Excel में आज फास के आउने वाले आई ये आपको बताता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं role number, charter का नाम computer, English, science, sst, maths कुछ subject के नाम मैंने लिख लिए है, और कुछ student के नाम में लिखे हुए है अब ये हिंदी में लिखा हुआ है, तो आप इसको copy कर लिजे, copy करने का कई तरीका हो सकता है तो shortcut की से ही copy कर लेते हैं, data को select करते हैं और यहाँ से ctrl c press कर देते हैं ये हो जाएगा copy अब यहाँ पर आते है seat number 2 पर, जहाँ पर data लेकर आना हो, वहाँ पर click कर दीजे, ठीक है और यहाँ पर क्या करना है आपको, right click करना है और paste special पर जाना है, तो जैसे paste special पर जाएंगे तो आपको तमाम चीजे इसमें दिखाई पड़ेंगी, all, formulas, values, format, comment और पता नहीं क्या-क्या, ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, निच्छों आपको दिखाई पड़ेगा paste link, तो link को paste कर दीजिए, यह paste कर दिया अब इसको छोटा-बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से आप setting कर सकते हैं, फिलाल इसको ऐसे ही रखता हूँ, और source के चलते हैं, ठीक है, देखिए, यह computer में 74 नंबर पाएं है, ठीक है, राम, देख लिजिए आप एक बार, इसको मैंने अलग पर सा highlight भी कर दिया है, और यहाँ प पाएं है, तो इनका मैं नंबर बढ़ा देता हूँ, 45 कर देता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर 45 किया, तो क्या यहाँ पर भी हो जाएगा, क्या, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नहीं होगा, लेकिन अगर source data में कोई changing करते हैं, तो destination data में जरूर परिवरतन हो जाएग यहाँ पर source data में आके दिखाता हूँ, यह दिखिए, 17 है, इसको मैं एक अलग color से highlight कर देता हूँ, दिखाई पड़ेगा आपको, तो यह दिखिए, इनका 17 number है, तो इसको मैं 77 कर देता हूँ, ठीक है, कितना कर देता हूँ, 77, यहाँ पर जाके, इसको attacker 77 कर देता हूँ, या अगर आपको यह video पसंद आया, तो शेयर करें, thank you for watching this video.